दोस्तों, कुछ ऐसा क्वेश्चन आपके सामने आएगा BA first year का जब एग्जाम दे रहे होंगे, जिन यूनिवर्सिटी में क्या बोलते हैं बहुविकल्पीय और लघुत्तरीय, विस्तृत उत्तरीय, फिर अति लघुत्तरीय वाले क्वेश्चंस आते हैं, तो उस पे जो है आज video बन रहा है एक ऐसे क्वेश्चंस पर जिसकी डिमांड काफ़ी लोग भी कर रहे थे और ये भी आता भी है। मतलब हर एक यूनिवर्सिटी की बात करें तो अलग-अलग तरह से परीक्षाएं होती हैं। तो कुछ यूनिवर्सिटियां ऐसी हैं जिन यूनिवर्सिटियों में अभी भी जो है विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चंस आते हैं। ठीक, जैसे कि क्वेश्चन कैसा पूछा जाएगा उसमें, तो उसमें क्वेश्चंस ऐसे आते हैं कि भारत में समाज के अध्ययन के महत्व को, सॉरी, भारत में समाजशास्त्र के अध्ययन के महत्व को स्पष्ट कीजिए। ठीक, पूर्ण रूप से स्पष्ट करना है, इसका मतलब आपको कम से कम नहीं तीन चार सौ शब्द, पाँच सौ शब्द देने होंगे उस क्वेश्चन को, नहीं तो आपको जो पूरा नंबर होगा, जैसे आपका ये नंबर पाँच अंक का है तो आपको कितने अंक मिलेंगे, तीन ही अंक मिलेंगे अगर आप जो है कुछ कम शब्दों में लिखते हो। लेकिन बीए कहता है कि आप जितने शब्दों से पाँच सौ शब्द बीए बोल दे तो पाँच सौ शब्द से नहीं, पाँच सौ शब्द, छः सौ शब्द आप उसको लिख सकते हो। लेकिन अगर आप बड़ी परीक्षाओं में जाओगे, जैसे पीसीएस वगैरह में या फिर आईएएस वगैरह में जाओगे, तो उसमें जो पेपर होता है मुख्य परीक्षा उत्तर लेखन, तो उसमें जो उत्तर लेखन आपको करना होता है वो निश्चित शब्दों में ही करना होता है। जैसे तीन सौ शब्द बोला गया है आयोग की तरफ से, तो तीन ही शब्द में जो है उसको संतुष्ट करना होगा उस प्रश्न के उत्तर को। ठीक, तो कुछ इस तरह से होता है। तो ये है बीए। तो बीए में होगा ऐसा कि इस तरह से कुछ क्वेश्चंस आएंगे। अब क्वेश्चंस कैसे होंगे तो देखिए, और अथवा करके दो तीन चार क्वेश्चन उसी में दिए होंगे। ठीक, ऐसे और करके दे देते हैं कि या तो फिर ये कर दीजिए या तो फिर ये कर दीजिए, या फिर ऐसा क्वेश्चन देगा कि अथवा करके दे देगा कि इस जिसका क्वेश्चन ये भी वही होगा और इसका भी कोई आंसर वही होगा। तो कुछ इस तरह से पूछ सकता है। चाहे ये पूछे तब भी आपको यही जो अभी हम आंसर बताएंगे वही लिखना है, और ये भी पूछेगा तब भी। ठीक, तो दोनों में आपको घबराना नहीं है, बिल्कुल सही से आपको देख लेना कि क्या-क्या जो है प्रश्न जो है इंक्लूड है उसमें, और प्रश्न की जो भाषा होती है, वर्ड होता है, उन सारे वर्डों को आप अच्छे से देख लीजिएगा कि क्या पूछ रहा बाकायदा से। अवधारणा पूछता है बहुत सारी, जैसे समाज की अवधारणा क्या होती है, समुदाय की अवधारणा क्या होती है, समाज की अवधारणा क्या होती है, या फिर समिति की अवधारणा क्या होती है, संस्था की अवधारणा क्या होती है। तो हम बता दें अवधारणा वो होता है, इसे अवधारणा, अवधारणा को हम लोग क्या बोल सकते हैं, उसमें अवधारणा में दो पार्ट हो जाएंगे। मतलब इसमें जो होगा वो शब्द जिसकी से समिति पूछा गया तो समिति शब्द का शाब्दिक अर्थ आपको बताना होगा, ठीक, समिति शब्द का शाब्दिक अर्थ बताना होगा और समिति की परिभाषा देनी होगी। और परिभाषा कैसी देनी होगी, तो पहले तो आपको कम से कम नहीं तीन चार समाज शास्त्रियों के अनुसार उनकी परिभाषा देनी होगी। फिर उसके बाद में क्या होगा कि कुछ अपने भाषा में आपको परिभाषा देनी होगी। जैसे तीन चार वैज्ञानिकों की परिभाषाओं को पढ़ने के बाद आपके अंदर वो शक्ति आने वाले, मतलब ये एग्जामिनर यही सोचता है कि तीन चार परिभाषाएं आप पढ़ो और उसके बाद में उसको अपनी भाषा में कन्वर्ट करके अपने तरह से उसको डिनोट करो, अपनी तरह से उसको जो है लिखो। ठीक, इस तरह से आयोग मतलब जो BA first year का जो होता है, ठीक, वो मानता है। इस तरह से अब जो विस्तृत ये क्वेश्चन होते हैं उनको लिखना होता है। अब देखते हैं उत्तर इसमें क्या होगा। तो आप पहली हेडिंग क्या डालोगे इसमें उत्तर के रूप में कि समाज शास्त्र का महत्व भारत के विशेष संदर्भ में, समाजशास्त्र का महत्व भारत के विशेष संदर्भ में। दूसरा क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि समाजशास्त्र के अध्ययन के महत्व के को स्पष्ट करते हुए सामाजिक समस्याओं को किस प्रकार से समझा जा, समझा जा सकता है। कि मतलब कुल मिलाकर ये समझ लीजिए कि समाजशास्त्र का क्या महत्व है हमारे दैनिक जीवन में, हमारी पढ़ाई से, हमारी जो है विज्ञान से और हमारे जीवन की जो क्रियाकलाप है उनसे, और पढ़ाई, पढ़ाई से तो हाँ, पढ़ाई से कैसे संबंध है और किस तरह से समाजशास्त्र एक विज्ञान होता है। मित्रों एक बात बता दें कि जो विज्ञान की प्रकृति, Sociology की जो प्रकृति यानी ठीक Sociology मतलब जो समाजशास्त्र की प्रकृति है, इस पे video हमने B.A.CRACKER youtube channel पे डाल रखी है, तो आप B.A.CRACKER youtube channel पे वहाँ जा कर के वो देख सकते हो, ठीक, समाजशास्त्र की प्रकृति को, ठीक। और video को अगर ये video पसंद आती है तो लाइक करिए, और जो B.A.CRACKER youtube channel है वो मेरा ही चैनल है, आप उस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि वहाँ पे जो है इस समय चल रही है क्वेश्चन श्रृंखला चल रही है, तो तीसरा पार्ट आज भी अपलोड होगा, ठीक। तो दो पार्ट उसके वो एक हज़ार क्वेश्चनों की श्रृंखला चल रही जो कि सेकंड पेपर है, समाजशास्त्र के second paper BA first year के लिए, ठीक, वहाँ पे श्रृंखला चल रही। हाँ, और ये बता दें कि नवरात्रि के बाद जो होगा वो आप पे ज्योग्राफी की वीडियोज़ आएंगी, और उसके बाद में फिर एजुकेशन की video आएंगी, शिक्षा शास्त्र, फिर ठीक है, उसके बाद में हिस्ट्री की वीडियोज़ आएंगी, हिस्ट्री के बाद फिर मैं आपको बता दूंगा कि हिंदी साहित्य की video आएंगी, ठीक। तो इन सारे सब्जेक्ट को अगर देखना है आपको तो B.A.CRACKER youtube channel को सब्सक्राइब कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में सब्सक्राइबर रहेंगे तो video हमारा अपलोड करने का मन भी ज़्यादा करेगा और हमें मोटिवेट मतलब मोटिवेशन मिलता रहेगा कि हम video अपलोड करें और आप लोगों की तरह अच्छी अच्छी video डालते रहें, ठीक। तो चलिए हम शुरू करते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। तो आंसर देखिए मित्रों, आंसर इस तरह से आपका आएगा। अब आंसर लिखना कैसे है, तो हम केवल हेडिंग हेडिंग लिखे हैं यहाँ पे। अब इसको समझाएंगे हम एक एक हेडिंग को कि एक एक हेडिंग में आप अपने तरह से कैसे लिख सकते हो।
बिल्कुल एक एक बात ये समझ लीजिए कि एकदम किताबी भाषा या फिर ऐसी भाषाओं का बिल्कुल भी प्रयोग नहीं करना है आपको बीए में, नहीं तो नंबर जैसे पाँच का है तो चार ही मिलेगा, तीन ही मिलेगा। लेकिन जब आप उसको अपने शब्दों में लिखोगे, बाकायदा से एक समाजशास्त्री के बारे में लिखोगे, उस समाजशास्त्री के अनुसार क्या उन्होंने बताया उस समाजशास्त्री ने, उसको लिखोगे, और ऐसे कोई बड़ा शब्द आ गया, ठीक है, समाजशास्त्र है तो ब्रैकेट में Sociology लिख देना है, समाज है तो सोसाइटी ब्रैकेट में लिख देना है, वैज्ञानिक है तो सोशो मतलब वैज्ञानिक है तो आप क्या बोल सकते हो, तो साइंटिस्ट ब्रैकेट में लिख देना है, ठीक। तो इस तरह से इसे कोई हिंदी लिख हिंदी लिख रहे हो एक आप, तो उसके बीच में अंग्रेजी शब्द इंक्लूड कर देना है आपको, ठीक, ब्रैकेट में करके। जैसे यहाँ पे समाजशास्त्र लिखा है तो इसके आगे आप ब्रैकेट में जो है Sociology आप यहाँ पे लिख देंगे, ठीक। तो इस तरह से आपको नंबर क्या होगा, जिससे से पाँच नंबर का क्वेश्चन अगर होगा तो पाँच के पाँच ही नंबर दे दिए जाएंगे, ठीक। ये फेनोनम, फेनोमेना होता है, ठीक। तो ये रही ओरल बातें कि आपको विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन किस प्रकार से करने होते हैं, ठीक, BA first year के एग्जाम में या फिर BA SECOND YEAR या फिर BA 3rd year। तो BA SECOND YEAR और BA 3rd year की बता दें तो वो भी BA CRACKER पे वीडियोस मिलेंगी, या SHUKLA STUDY POINT पे वो वीडियोस मिलेंगी। जैसे दो घंटे का लेक्चर होगा, एक घंटे का लेक्चर होगा, जो बड़े लेक्चर होंगे वो SHUKLA STUDY POINT पे होंगे, और जो छोटे-छोटे लेक्चर होंगे एक एक टॉपिक के वीडियो अलग-अलग के होंगे वो BA CRACKER पे आपको मिलेंगे, ठीक। तो अगर आपको 3rd year और अ, 2nd year की वीडियोस देखनी है तो आप BA CRACKER को अभी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि नवरात्रि बाद में जो है first year, second year, third year सबकी जो है वीडियोस की भरमार होने वाली है, बहुत सारी वीडियोज आएंगी। अभी फ़िलहाल मेरी तबीयत कुछ साथ नहीं दे पा रही, इसलिए हम तो थोड़ा वीडियो कम डाल अपलोड कर पा रहे हैं, नहीं तो उसके बाद में जब आप नवरात्रि के बाद देखेंगे एक बैग वीडियोज़ हमारी इतनी वीडियोज़ आएंगी, एक दिन में कम से कम नहीं दो वीडियो अपलोड होंगी, ठीक। तो आप तैयार हो जाइए बिल्कुल, अभी थोड़ा-थोड़ा पढ़िए, उसके बाद में एकदम से तैयार होके आइए, आप उसमें तुरंत आपकी परीक्षा भी नज़दीक रहेगी और आप तुरंत पढ़ के जाओगे तो अच्छे से कराओगे और अच्छे मार्क्स ला सकते हो। हम बता दें Sociology की जितनी भी वीडियोस पड़ी हैं हमारे SHUKLA STUDY POINT और BA CRACKER को मिला करके, उन सभी वीडियोस को आप देख लेंगे यदि, तो हम बता रहे हैं हंड्रेड, अगर हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं Sociology के तो हंड्रेड में से कम से कम नहीं तो अस्सी क्वेश्चन आप सही करके आओगे, अस्सी क्वेश्चन की गारंटी लेता हूं मैं। और अगर आप और अच्छे से पूरा सारे रट लेते हैं तो कम से कम नहीं तो नब्बे परसेंट मार्क के आओगे, एकदम कन्फर्म बता रहे हैं हम, ठीक। <coughs> सॉरी। तो चलिए अब पहला हमने नोटेड कर रखा है यहाँ पे, पहला पॉइंट आपको लिखना है उस क्वेश्चन में, ये जो क्वेश्चन हमने लिखा था पहले, आप बैक करके वीडियोस देख सकते हो क्या क्वेश्चन थे, ठीक। तो कि समाज क्वेश्चन क्या था कि भारत में समाजशास्त्र के अध्ययन के महत्व को स्पष्ट कीजिए, समझाइए, ठीक। अवधारणा तो आप समझ ही गए होंगे कि अवधारणा क्या होती है, परिभाषा भी लिखी जाती है और उस शब्द का, उस पर्टिकुलर शब्द का अर्थ भी लिखा जाता है। पर्टिकुलर मतलब विशेष, ठीक।
तो रही बात ये, अब देखिए पहला आपका पॉइंट ये यहाँ पे टॉपिक निकल के आता है, पहला हेडिंग। तो हेडिंग आपको अच्छे से सुनहरे शब्दों में लिखनी है इस केस से, ठीक। आप इस केस से हेडिंग लिख देंगे, नीचे आराम से एक मतलब एरो तीर का चिन्ह लगा देंगे, ठीक। फिर एक लाइन छोड़ करके अच्छे से लिखना है, स्वच्छता का विशेष ध्यान रखना होता है। लिखने अब अगर आप जाते हो, कोई भी परीक्षा हो, अगर लिखित परीक्षा है तो स्वच्छता का बिल्कुल भी ध्यान रखें। लिखा रहता है ऊपर पेपर में कि स्वच्छता का ध्यान दें, ठीक, क्योंकि कोई शब्द आप ऐसा लिखते हो जो कि आप ही समझ पाते हो, एग्जामिनर उसको नहीं समझ पाता है, ठीक। तो वो वहाँ पे सोचता है पता नहीं क्या बच्चे ने लिख दिया है, तो वो नंबर नहीं देता, कहता है एक नंबर घटाओ इसका, तो ऐसे होता है, ठीक। तो यहाँ पे देखिए समाजशास्त्र समाज का वैज्ञानिक अध्ययन करता है। आप लिखेंगे समाजशास्त्र, समाज समाजशास्त्र जो होता है समाज का वैज्ञानिक अध्ययन करता है। फिर इसको एरो लगाएंगे और नीचे से लिखना शुरू करेंगे। क्या नीचे से आप अपनी भाषा में लिखना शुरू कर सकते हैं कि जो है समाजशास्त्र होता है, जैसे मान लीजिए समाजशास्त्र के पहले हम इसको समझा रहे हैं, फिर हम किताबी भाषा में बता दें। किताबी भाषा में आपको क्या लिखना होता है कि समाजशास्त्र के जन्म से पूर्व समाज का समाज का कभी भी वैज्ञानिक ढंग से अध्ययन नहीं किया जाता था और समाज किसी भी विज्ञान की विशेष सामग्री नहीं था। आप ऐसे लिख सकते हो किताबी भाषा में। और भी लिख सकते हो आपकी समाजशास्त्र द्वारा ही समाज का वास्तविक वैज्ञानिक अध्ययन संभव होता है। इतना ही नहीं, आप और भी लिख सकते हो, बल्कि आधुनिक संसार की अनेक समस्याओं से संबंधित होने के कारण समाजशास्त्र ने इतना अधिक महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त कर लिया है कि समाजशास्त्रीय उपागम, अब उपागम क्या होता है, तो उपागम मतलब एक स्रोत होता है। स्रोत मतलब समाजशास्त्रीय उपागम को अन्य सभी सामाजिक शास्त्रों को समझने का श्रेष्ठतम उपागम माना जाता है। एक मतलब एक स्रोत मान लीजिए, स्रोत मतलब समझ नहीं सकते, इसे एक बुक मान लीजिए आप, तो उस बुक को इसे आपके लिए कौन सी बुक उपागम, कौन सी उपागम सही, मतलब कौन सी बुक सही रहेगी, तो कहते हैं कि हाँ उनकी ले लीजिए बुक, ठीक, ऐसे बहुत सारी बुकें हैं, तो आप किसकी बुक पढ़ेंगे। तो उस तरह से बात की जाए तो जो तमाम सारे सामाजिक शास्त्र होते हैं उन सभी सभी सामाजिक शास्त्रों के अनुसार देखा जाए तो जो समाज शास्त्र होता है ये सभी समाज, जब कोई और अन्य विज्ञान जैसे सामाजिक विज्ञान में और सारे विज्ञान जैसे मानव शास्त्र आ जाता है, ठीक, या फिर अर्थशास्त्र आ जाता है, बहुत सारे शास्त्र आ जाते हैं, ठीक, तो उन सब का जब अध्ययन किया जाता है तो हमें एक विशेष स्रोत के रूप में, विशेष उपागम के रूप में हमें समाजशास्त्र प्राप्त होता है। तो यही होता है समाजशास्त्र का वैज्ञानिक अध्ययन। अब बात करते हैं हम अपनी भाषा में आपको इस पॉइंट को समझा दें तो अपनी भाषा में इसका मतलब ये होगा कि जो समाजशास्त्र था, तो जब इसका जो है पहले इसकी उत्पत्ति नहीं हुई थी तो जो समाज स्थापना, जो सोसाइटी थी, उसको अच्छे से नहीं, मतलब उसको वैज्ञानिक ढंग से नहीं देखा जाता था। लेकिन जब समाजशास्त्र जो है अपने चरम सीमा पे आया, समाजशास्त्र का उदय हुआ, विभिन्न समाजशास्त्रियों ने समाजशास्त्र को बताया कि ये ये हमारे जीवन के लिए कितना इम्पोर्टेंट होता है और कितनी अच्छी इस अच्छी अच्छी चीज़ें इसमें इंक्लूड हैं जो कि हमें अपने बारे में नहीं पता होती हैं। और ये जो चीज़ें होती हैं समाजशास्त्र में, ये हमें अपने बारे में बताती हैं कि हम क्या हैं।
हम क्या हैं, हमारा समाज क्या है, हमारे समाज में जो फैली हुई विभिन्न वस्तुएं हैं ये क्या हैं, और जो समाज में हम एक दूसरे से जुड़े होते हैं व्यक्तियों से, ये क्या होता है। एक समाज जो होता है सामाजिक संबंधों का जाल होता है। ये संबंध जो होते हैं इनके बारे में कौन बता बताएगा, तो समाजशास्त्र बताएगा। और समाज, अब देखिए जब समाजशास्त्र का उदय हो जाता है 1838 में उदय माना जाता है समाजशास्त्र का, ठीक। अगस्त काम्ट महोदय आते हैं। अगस्त काम्ट कौन है, तो अगस्त काम्ट कौन है, तो अगस्त काम्ट जो हैं इसके जो पिता हैं, किसके, फादर ऑफ Sociology हैं ये, ठीक। इतनी बात क्लियर हुई। इस तरह से आप समझा बुझा के आप लिख सकते हो, इतने इंपॉर्टेंट, आप इतने समझदार हो, क्योंकि समझदार के लिए इशारा काफ़ी है। हम थोड़ा सा इशारा अगर कर देंगे तो आप लोग पक्का है लिख के सही से आ जाओगे। क्योंकि बहुत सारे अगर अगली साल की वीडियोस हम देखें तो बहुत सारे कमेंट ऐसे भी आए थे कि सर मेरे जो है बहुत अच्छे से हमने क्वेश्चंस किया और कम से कम नहीं तो सत्तर क्वेश्चन हमारे सही होंगे, कोई किसी ने बताया साठ क्वेश्चन, किसी ने पचपन क्वेश्चन, जैसे कि जिस जो है स्टूडेंट ने अच्छा किया उन्होंने कमेंट करके बताया मुझको, मुझे अच्छा लगा। तो प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगती है तो कमेंट करिएगा, और जब आपका पेपर हो जाए तो ये ज़रूर बताइए कि हाँ सर मतलब आया था क्वेश्चंस या नहीं आया था, तो उसी हिसाब से और हम देखेंगे कि क्या कमी बच रही है, क्या कमी हो रही है हमारी वीडियो में, तो उसको हम और इंक्लूड करेंगे। और मेरा व्हाट्सअप नंबर तो है ही इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ, नीचे डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पड़ी होती है हर वीडियो के, तो आप वहां से लिख सकते हैं। और जो कुछ भी दिक्कत होती है व्हाट्सएप पे आप कमेंट कर दीजिए, व्हाट्सएप पे आप सेंड कर दीजिए, ठीक। तो यहाँ पे कुल मिलाकर ये समझ लीजिए, समाज जब समाजशास्त्र का उदय हो जाता है अठारह सौ अड़तीस में, अब जब अठारह सौ अड़तीस में समाजशास्त्र का उदय होता है तब से जो है समाजशास्त्र को अब अब क्या होगा, जब उदय होगा समाजशास्त्र तो विभिन्न सारे सम, बहुत सारे समाजशास्त्री आएंगे। अब समाजशास्त्री नहीं, बहुत सारे दार्शनिक आएंगे, बहुत सारे विद्वान जो होंगे वो क्या करेंगे, समाजशास्त्र के बारे में अपना अपना मत रखेंगे, समाजशास्त्र को अपने मत से परिभाषित करने की चेष्टा करेंगे। तो जो समाजशास्त्र की जो परिभाषा दी है उसको SHUKLA STUDY POINT पे हमने वीडियो डाल रखी है, आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगी, या फिर आप जो है चैनल पर जाएंगे तो ऊपरी वीडियोज़ आप ऊपर तमाम सारे वीडियो पॉपुलर अपलोड्स तो उसमें आप देख सकते हो, ठीक। तो वहाँ से आप वो वीडियो देख सकते हो समाजशास्त्र की परिभाषाएं कि किस तरह से समाजशास्त्र की परिभाषाएं वार्ड, ग्लिन, समनर इत्यादि समाजशास्त्रियों ने दी है, तो वहाँ से आप देख सकते हो, ठीक। मैकाइवर एवं पेज जी ने क्या बताया समाजशास्त्र की परिभाषा को देते हुए, समाजशास्त्र की अवधारणा क्या होती है, समाज की अवधारणा क्या होती है, सब पे यार वीडियो बना रखी है हमने, ठीक। लेकिन फिलहाल यहाँ पे काफ़ी रिक्वेस्ट थी तो हमने यहाँ हमें ये वीडियो बनाना पड़ेगा, ठीक। तो चलिए हम शुरू करते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने बताया कि सर ये वीडियो बनाइए, तो बहुत सारे यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जहाँ पे सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सब्जेक्टिव मतलब जो है विस्तृत उत्तरीय। तो यहाँ पे आप समझ सकते हो जब उदय होता है विभिन्न समाजशास्त्री अपना अपना मत देते हैं, जब अपना अपना मत विभिन्न समाजशास्त्री देते हैं, विभिन्न विद्वान देते हैं, सॉरी पहले ये देखिए पहले विद्वान होएंगे, जब सब पहले विद्वान जो तमाम सारे विद्वान हो गए वो समाजशास्त्र की परिभाषा देंगे। अब जब वो समाजशास्त्र की परिभाषा देंगे तब उसके बाद में वो क्या होंगे, तब वो समाजशास्त्री कहलाएंगे, ठीक। उससे पहले वो विद्वान होंगे, लेकिन जब वो समाजशास्त्र की परिभाषा दे चुके होंगे तब वो क्या कहलाएंगे, तो वो समाजशास्त्री कहलाएंगे। ये बात क्लियर हुई।
आज हम आपको पूरी एनर्जी के साथ समझाने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि मेरी तबीयत सही नहीं है। ठीक, हम आपको बता दें, अभी लास्ट में बताएंगे, एक इम्पॉर्टेंट है, एक विशेष व्यक्ति से आपको मिलवाएंगे किसी दिन लाइव क्लास में आपको मिलवाएंगे आपसे, वो, वो उनको पंद्रह साल का एक्सपीरियंस है पढ़ाने का। अब सब्जेक्ट कौन सा है, रीजनिंग सब्जेक्ट है, अभी हम बताएंगे आपको, अभी यहाँ पे डिस्कस नहीं करते हैं, लास्ट में बताएंगे आपको। तो वीडियो पूरा देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। तो जब समाजशास्त्र का उदय होता है, हम यार अलग चले जाते हैं कहीं कहीं पे, तो जब समाजशास्त्र का उदय हो जाता है, विद्वान लोग देते हैं अपनी अपनी परिभाषा, तो समाजशास्त्री बन जाते हैं। और जब समाजशास्त्री बन जाते हैं तो क्या होता है, कुछ दिन बाद ये कहते हैं कि ये समाजशास्त्र है, इसको एक विज्ञान के रूप में, विज्ञान का दर्जा प्राप्त होना चाहिए, विज्ञान के रूप में इसको डिस्कस करना चाहिए, विज्ञान की, विज्ञान के रूप में इसको पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये जो है वैज्ञानिक पद्धति का अध्ययन करता है और हर एक सिद्धांत देता है जो कि पूर्णतः सत्य होते हैं, और सिद्धांत जो होते हैं उन सिद्धांत के परिणाम भी होते हैं, और सिद्धांत के परिणाम निकलते हैं और सिद्धांत सही होते हैं, सिद्धांत का उद्देश्य भी होता है, परिणाम होता है, उसके रीजंस होते हैं। तो इस तरह से बताया। अब इतना सारा आपको नहीं लिखना है, बस आपको यही लिखना है कि पहले नहीं होता था, अब होता है। जब ये आप जो है बना के अच्छे से लिख सकते हैं, हमने इतनी सारी बातें बताई, आप अगर थोड़े से भी टैलेंटेड होंगे तो आप इतना अच्छा बना के लिख सकते हो कि आपका पाँच नंबर है तो व्यक्ति सोचेगा यार छः नंबर दे दें यहाँ पे, इसको छः नंबर देने में उसको कोई सम जो एग्जामिनर होगा जो कॉपी चेक करेगा वो आपको बिल्कुल ज़्यादा नंबर दे देगा। जब आप अपनी भाषा में लिखोगे उसको भी समझ में आएगा। अगर मान लिया कोई व्यक्ति है Sociology कम जानता है मान लिया, और उसको कॉपी चेक करने की मतलब ड्यूटी लग गई, कॉपी चेक करने चला गया, भाई कोई ज़रूरी नहीं कि जो Sociology से एम ए बी ए कर रखा हो, ठीक, वो कॉपी चेक करने जाए और वो टीचर हो उस विषय का टीचर वो ना पढ़ाता हो, ठीक। आजकल की विद्यालयों में कहाँ पढ़ाया जाता है, ठीक, बहुत सारे विद्यालयों से ऑफर आता है कि सर Sociology जो यूट्यूब पे video देखते हैं मेरी, कहते हैं Sociology आइए पढ़ा दीजिए, हम नहीं पढ़ाते हैं, कहीं भी नहीं पढ़ाते हैं हम, केवल आप लोगों के लिए यूट्यूब पे हम पढ़ाते हैं बस। और यूट्यूब पे पढ़ाते भी हैं, लेकिन हम यहाँ से कोई, हम बता दें, रेवेन्यू कलेक्ट नहीं होता है, एक भी पैसा यूट्यूब से अभी तक हमने नहीं कमाया है। क्यों? क्योंकि थोड़ा सा दिक्कत हो गई थी यूट्यूब पे, हम वैसे जो है यहाँ पे दो आईडी लिंक हो चुकी थी, तो इसलिए कह रहे हैं कि B A cracker YouTube channel को सब्सक्राइब करिए कि ताकि वहाँ से कुछ इकट्ठा हो सके, ताकि हम जो है और सारी जो वस्तुएं होती हैं, क्योंकि हम अपने पैसे से यहाँ पे कुछ नहीं करना चाहते, ठीक। यहाँ पे हमें यूट्यूब ही पैसा देगा, उस जो जितना पैसा देगा वो सारी पैसा जो है हम यूट्यूब पे ही लगा देंगे, सारी वीडियोज़ में लगा देंगे, क्वालिटी में इसको वीडियो की। फिलहाल अभी अपने अपना ही पैसा लगा रहे हैं, जो कुछ भी कर रहे हैं यहाँ पे, मतलब बहुत सारी चीज़ें, उपकरण भी लाते हैं, बोर्ड भी ले आया हमने, और बहुत सारी चीज़ें ला चुके हैं, अब व्यवस्था कर रहे हैं धीरे धीरे, और लाइव क्लास लेने की कोशिश कर रहे हैं कि नवंबर तक शायद ले लेंगे, ठीक।
तो <coughs> आप समझ चुके होंगे यहाँ पे। तो जब समाजशास्त्री, बहुत सारे समाजशास्त्रियों ने बताया, आयोग से कहा कि आप जो है समाजशास्त्र को एक विज्ञान का दर्जा प्राप्त करिए, तो बहुत सारे विद्वान को बताया कि समाजशास्त्र विज्ञान नहीं है, बहुत सारे ने बताया कि समाजशास्त्र एक विज्ञान है। समाजशास्त्र की प्रकृति के बारे में वीडियो डाल रखी है हमने BA CRACKER पे, आप वहाँ से देख सकते हो, तो वहाँ डाउट क्लियर हो जाएगा। तो इस तरह से आप जो है समाजशास्त्र का वैज्ञानिक अध्ययन होने लगा है, तो इसलिए समाज का जो वैज्ञानिक अध्ययन है उसके रूप में समाजशास्त्र जो है मानव जीवन के लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। अब दूसरा क्वेश्चन देखिए, आप लोग देख रहे होंगे यार बहुत टाइम हो रहा है, लेकिन कोई बात नहीं भाई, आपको देखना है। अगर आप अच्छे से समझ लेते हैं तो आपको भाई रटना नहीं पड़ेगा। और रटना जो है ये बेकार लगता है कि आप, आप छोटे बच्चे तो नहीं रहे कि रट सकते हो, आप बड़े हो चुके हो, आपको समझ और ना समझ है कि हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, तो आप, आप रटिए मत, आप समझ लीजिए अच्छे से। अब देखिए दूसरा, समाजशास्त्र व्यक्ति के विकास में संस्थाओं के स्थान पर अध्ययन करता है। अब आप इसमें क्या लिख सकते हो, जैसे मान लीजिए समाजशास्त्र जो होता है व्यक्ति के विकास, अब मान लीजिए आप हैं, आपको आपका विकास करना है, आप ऐसा तो है नहीं कि घर पे बैठे बैठे सारी चीज़ें को सीख लेंगे। आपको स्टूडेंट मतलब आपको पढ़ाई करनी है तो आप विद्यालय में जाना पड़ेगा, आपको पूजा करनी है तो आपको मंदिर जाना पड़ेगा, या फिर आपको आ, कहीं पे डांस सीखना है तो डांस एकेडमी में जाना पड़ेगा, सिंगिंग करनी है तो सिंगिंग एकेडमी में जाना पड़ेगा। फिर इस तरह से बहुत सारी संस्थाओं में जाना पड़ेगा आपको। जो भी क्षेत्र में आपको कार्य करना होगा तो उसका कोई टीचर आपको लेना पड़ेगा और कोई पुस्तक लेनी पड़ेगी या फिर कहीं पे आपको जाना पड़ेगा। इतनी बात क्लियर हुई? तो वही बता रहा है। तो व्यक्ति के विकास जो होता है, आपका विकास घर पे बैठने से नहीं होगा। आपको बता दें, एक रामू, एक रामू नाम का लड़का था, हमने बताया भी था एक वीडियो में। तो रामू नाम का, अगर रामू नाम का लड़का था, एक बालिका अन्ना थी, ये सब जो है, ये सब का क्या थी, तो ये सब गुम हो गई थी, मतलब जैसे पैदा हुई और पैदा होने के बाद गुम हो गई, या फिर किसी जैसे किसी की शादी नहीं हुई है स्त्री की और उसके बच्चा हो जाता है और उसके बाद में वो बच्चे को कहीं अलग जा करके रख देती है और किसी कारण बस, जैसे मोगली को समझ लीजिए, ठीक, मोगली तो आप लोग देखते होंगे, तो वो क्या होता है, उसको उसका पालन पोषण किसी तरह से हो जाता है प्रकृति के माध्यम से। अब जब प्रकृति के माध्यम से उसका पालन पोषण हो जाता है, या फिर कोई जो महिला होती है वो जा करके उसको खाना वाना खिला देती है, दूध दूध पिला के, उसके बाद में फिर चली आती है। अब चली आती है, वो लड़का पलता रहता है, उसको कहीं अलग छुपा के रखती है समाज से, समाज में उसको नहीं जंगल में कहीं रखती है, तो उसका जो प्रभाव होगा वो जंगल की व्यक्तियों की तरह पड़ जाएगा। तो इस तरह से समाज में जो व्यक्ति का विकास होता है, तो व्यक्ति के विकास के लिए क्या होगा, तो व्यक्ति के विकास के लिए संस्था की जो संस्था का स्थान होता है उसका अध्ययन करवाता है कौन, समाजशास्त्र करवाता है। कि आपको विद्यालय में जाओगे तो विद्यालय में आपको पढ़ाई मिलेगी, और आप अगर दवा खाना जाओगे तो आपको दवाई मिलेगी, और आप डांस एकेडमी जाओगे तो डांस जो है डांस सिखाया जाएगा, सिंगिंग एकेडमी जाओगे तो सिंगिंग सिखाया जाएगा। तो ये सब बात हो गई यहाँ पे।
दूसरा, तो ये पॉइंट आपका क्लियर होगा तो आप इसको बता सकते हो जो व्यक्ति का विकास होगा उसके लिए जो संस्थाएँ होंगी उसका जो अध्ययन कराएगा वो अध्ययन कराना किसका काम होता है, तो समाजशास्त्र का काम होता है। तो इस तरह से दो पॉइंट हमने क्लियर कर दिया। ठीक, अब देखिए तीसरा पॉइंट आपका क्या निकल के आएगा, शिक्षा के विषय के रूप में भी समाजशास्त्र उपयोगी होता है। शिक्षा के विषय के रूप में समाजशास्त्र उपयोगी होता है। अब बात करें पहले विश्वविद्यालय में कहीं जो है सबसे जो है पहले विश्वविद्यालय में जो है समाजशास्त्र को एक विशेष विषय का दर्जा, एक पृथक विषय के रूप में अध्ययन नहीं किया जाता था, लेकिन धीरे धीरे जो है अब समाजशास्त्र जो विषय है ये हर एक यूनिवर्सिटियों में जो है पढ़ाया जाता है और हर यूनि हर एक यूनिवर्सिटी के छात्र इसको पढ़ सकते हैं और अपने समाज के बारे में जो फैली हुई जो विषमताएँ होती हैं, असमताएँ होती हैं, उनको समझ सकते हैं और दैनिक क्रियाओं के माध्यम से आप आप दैनिक क्रियाओं को आप समाजशास्त्रीय अवधारणा से जोड़ भी सकते हो। ठीक, अब बता दें कि हर एक कॉलेजों में ट्रेनिंग भी होने लगी है समाजशास्त्र की। ठीक, इसलिए जो समाजशास्त्र होता है हर एक विद्यार्थी अब हर एक उसमें पढ़ाया जाने लगा है यूनिवर्सिटी में। हर एक विश्वविद्यालय की बात कर लो और हर एक विश्वविद्यालय से जो संबंधित विद्यालय है, महाविद्यालय, हर जैसे मान लीजिए कोई भी यूनिवर्सिटी होगा, अवध यूनिवर्सिटी होगा, चौधरी चरण सिंह होगा, उज्जैन वाली हो गई, उसका पता नहीं क्या ना, ठीक है, ये सब तमाम सारी यूनिवर्सिटी हैं। तो ये जो यूनिवर्सिटी जैसे सी एस जी एम हो गया, कानपुर की है, लखनऊ यूनिवर्सिटी, ठीक, अवध यूनिवर्सिटी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अयोध्या की है, ठीक। तो इस सब के अंदर जो विद्यालय आते हैं, हर एक यूनिवर्सिटी के अंदर बहुत सारे विद्यालय आते हैं। तो वो सारे जो विद्यालय होते हैं, हर एक विद्यालय में आप देखेंगे तो 99.99% विद्यालय ऐसे होंगे जहाँ पे Sociology पढ़ाई जा रही होगी प्रेजेंट टाइम में। ओके, तो Sociology का ऐसा सब्जेक्ट अब बन गया है कि हर एक विद्यालय में अनिवार्य हो गया Sociology पढ़ाना। जबकि आप कोई और विद्यालय देखेंगे तो कहीं पे ज्योग्राफी नहीं होगी, मान्यता प्राप्त होगी किसी विद्यालय में, कहीं विद्यालय में जो है पॉलिटिकल साइंस पे मान्यता प्राप्त नहीं होगी किसी विद्यालय को, किसी विद्यालय को जो है आ, क्या बोलते हैं, मतलब ऐसे ऐसे किसी विद्यालय को इंग्लिश में थोड़ा, मतलब ऐसे ऐसे विद्यालय बहुत सारे हैं जिनको मान्यता नहीं प्राप्त है हर एक सब्जेक्ट में। लेकिन समाजशास्त्र एक ऐसा विषय है, शिक्षा शिक्षा शास्त्र एक ऐसा विषय है, ठीक, जो कि हर एक हिंदी हो गया, ये हर एक विद्यालय में जो है पढ़ाए जाने की अनिवार्यता हो गई है। तो इस तरह से आप इसको समझ सकते हो कि शिक्षा जो है, शिक्षा के विषय में Sociology कितना उपयोगी होता है। तो 99.99% ऐसे विद्यालय हैं जहाँ पे Sociology पढ़ाई जाती है। तो आप ऐसे इसको बना के अच्छे से लिख सकते हो। ओके फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब राष्ट्रीय एकता में सहायक, चौथा पॉइंट आप लिखेंगे, चौथी हेडिंग है ये, तो चौथा पॉइंट लिखेंगे राष्ट्रीय एकता में बाधक। अब बता दें मित्रों कि आज भारत के सम्मुख राष्ट्रीय एकता की समस्या एक प्रमुख समस्या मानी जाती है। ठीक, आज राष्ट्र की बात करें, जाति की बात करें, प्रजाति की बात करें, भाषा की बात करें, धर्म प्रांत के आधार पर बात करें, तो विभिन्न छोटे-छोटे स्वार्थ समूहों में विभक्त हो गया है अपना समाज, विभिन्न छोटे-छोटे सामाजिक समूहों में विभक्त हो गया है। अब ये सामाजिक संबंध कौन से हैं? सामाजिक जो ये जो स्वार्थ समूह की अभी हमने बताया, तो स्वार्थ समूह मतलब ये होता है जैसे हर एक व्यक्ति किसी व्यक्ति से अटैचमेंट है। हर अब आज के समूह में आप भी देख रहे होंगे कि एक व्यक्ति अगर दूसरे व्यक्ति से किसी माध्यम में अटैच है तो अगर परिवार का है तो, तो कोई बात नहीं, लेकिन परिवार का भी है तो अधिकतर कम से कम नहीं साठ परसेंट बात हम बता रहे हैं, साठ परसेंट ऐसे व्यक्ति होते हैं परिवार के भी जो कि हर एक व्यक्ति से बिना स्वार्थ के अटैचमेंट ही नहीं है। हर एक व्यक्ति हर एक व्यक्ति से स्वार्थ के माध्यम से अटैच है, जुड़ा हुआ है। और जो बाहरी व्यक्तियों की बात कर लें, जैसे मान लिया एक समूह मेरा है, एक समूह किसी और का आपका है, तो मैं और आप, मेरा और आपका जो संबंध है, हम दोनों एक दूसरे से किससे जुड़े होंगे, स्वार्थ से जुड़े होंगे। यह समाजशास्त्र की परिभाषा को देते हुए उन्होंने बताया, समाज की परिभाषा को देते हुए मैं क्या बारे में पेज देने की समाजशास्त्र जो होता है सामाजिक संबंधों का जाल होता है। अब समाजशास्त्र सामाजिक संबंधों का जाल होता है, बिल्कुल जाल होता है, ठीक। बिना जाल के, बिना संबंध के समाज की समाज की कल्पना भी नहीं की जा सकती, बिना संबंध के समाज की कल्पना नहीं की जा सकती कि बिना बिना संबंध के समाज हो ही नहीं सकता, ठीक। इतनी बात क्लियर हुई। तो यही बताया गया कि जो राष्ट्रीय एकता होती है इसमें समाजशास्त्र का बहुत बड़ा योगदान होता है। समाजशास्त्र ये बताता है कि आप इनसे किस तरह संबंधित हो सकते हो, इस तरह से किससे संबंधित हो सकते हो, और एक जाल के रूप में रहना चाहिए। अगर आज हम मोनू के काम आते हैं तो मोनू कभी सोनू के काम आएगा, या फिर मोनू मेरे काम आएगा, सोनू ठीक इस तरह से आप कोई भी नाम ले सकते हो, किसी का सोनू मोनू नाम होगा तो बुरा मत मानिएगा। लेकिन फिलहाल यहाँ पे आप देख अपने हिसाब से बना सकते हो। मान लिया एक व्यक्ति है, आप ऐसे लिखिएगा वहाँ पे कि माना एक व्यक्ति सोनू है, ठीक। अब सोनू किसी दूसरे समूह का है और माना दूसरा व्यक्ति मोनू है, मोनू किसी दूसरे समूह का है। अब मोनू और सोनू का जो जुड़ाव है आपस में, जो लगाव है, ये एक स्वार्थ के माध्यम से अब होता चला जा रहा है। इसी स्वार्थ को अलग करने के लिए, इसी स्वार्थ को ख़त्म करने के लिए समाजशास्त्र ज़रूरी होता है पढ़ने के लिए, ठीक। इतनी बात क्लियर हुई। आप इसे चौथे पॉइंट में ये लिख सकते हो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में आप क्या लिख सकते हो, पाँचवें में। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉरी, अब नेक्स्ट क्या है, स्लाइड, ओ सॉरी, नेक्स्ट हेडिंग में देखिए सामाजिक समस्याओं को हल करने में सहायक। अब कोई समाज, जो सामाजिक समस्या होगी उसको हल करने में भी समाजशास्त्र की विभिन्न योगदान होता है, विभिन्न योगदान होता है जो समाजशास्त्र होता है, ठीक। देखिए आधुनिक जटिल समाजों की बात करें तो आधुनिक जटिल समाजों के सामाजिक संगठनों के जटिल होने अर्थात जाति, वर्ग, समूह, धर्म, परिवार, राजनीति आदि के क्षेत्र में विभेदों के बढ़ जाने से अंतःक्रियाएं पहले की तुलना में काफ़ी बढ़ गई हैं। इसके साथ ही साथ आज समाजों में मित्रों विभिन्न प्रकार की समस्याएँ देखने को मिलती हैं और इन समस्याओं को ठीक को ठीक से समझने के लिए प्रत्येक समाज को ये चाहिए कि सामाजिक संगठन बनाया जाए, सामाजिक संगठन के संबंध में जानकारी प्राप्त करवाई जाए सबको। और यह जानकारी कौन प्राप्त करता है, तो ये जानकारी प्राप्त कौन कराता है, तो समाजशास्त्र के माध्यम से ये जानकारी सभी व्यक्तियों को प्राप्त करवाई जाती है, जो कि अभी हमने पहले पहले बताया, ठीक। इतनी बात क्लियर हो जाती है।
तो यहाँ पे आप इसको पाँचवें पॉइंट में, पाँचवें हेडिंग में आप ये लिख सकते हो कि जो है, जो सामाजिक समस्या है, इस सामाजिक समस्याओं को अगर समा, जो सामाजिक समस्याएँ आज हमारे जीवन में हो रही हैं, अगर इसका हल हमें ढूंढना है तो हमें समाजशास्त्र को पढ़ना होगा। ठीक, कैसी समस्याएँ जो आज जाति के रूप में हमारी समस्याएँ हैं, जाति वर्ग के रूप में समस्याएँ हमारे जीवन में है, समूह के रूप में है, धर्म के रूप में है, परिवार के रूप में है, राजनीति के रूप में है, इत्यादि समस्याओं को अगर हल करना है तो हमें समाजशास्त्र को तो पढ़ना होगा भैया। ठीक, हमें समाजशास्त्र को तो पढ़ना होगा। ठीक, ओके, चलते हैं आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सॉरी नेक्स्ट स्लाइड आती है। नेक्स्ट स्लाइड में हमने फिर पाँच पॉइंट पाँच हेडिंग लिख रखी है। फिलहाल आप दस पॉइंट, कोई ज़रूरी नहीं कि दस पॉइंट आप लिखेंगे, लेकिन जितना लिखेंगे उतना एग्जामिनर खुश होगा, उतने अच्छे मार्क्स देगा। फिलहाल आप टाइम के हिसाब से चलिएगा, जितना टाइम होगी उसी हिसाब से आप लिखिएगा। और हम बता दें ये क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाएगा, ये क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाएगा BA first year में, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए एकदम से और बताइएगा बाद में कि आया सर आया क्वेश्चन, कमेंट करिएगा। ओके, चलिए छठवां पॉइंट आपका निकल के आता है। छठवां हेडिंग में आप हम बताएंगे कि छठवां ग्रामीण पुनर्निर्माण में सहायक, जो गांव होते हैं उनका पुनर्निर्माण करने में सहायक होता समाजशास्त्र। बता दें हम इसी बात को लेकर के कि देश की अधिकांश जनसंख्या, मतलब अधिकांश मतलब आधे से ज़्यादा, पचास परसेंट से ज़्यादा, मतलब आज लगभग कम से कम नहीं पचहत्तर परसेंट ऐसी जनसंख्या है जो कि गांव में निवास करती है। पचहत्तर परसेंट जनसंख्या गांव में निवास करती है और ग्राम पिछले करीब 45 वर्षों के नियोजित प्रयत्नों के बावजूद आज भी अनेक समस्याओं से ग्रस्त है। अब इसे ग्रामों में क्या होता है, तो गांव में बता दें हम, गांव में निर्धनता होती है, पैसा नहीं होता है। जैसे एक कविता भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने लिखी थी गरीबी को लेकर के, मैं जब कभी-कभी वो कविता पढ़ता हूँ तो मेरे आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो कविता मैं आपको बता दूं एक लाइन, तो उसमें लिखा था, हमने पढ़ा था जब बचपन में थे तो हम छोटे थे तभी पढ़ा था, शायद याद नहीं आता किस क्लास की कविता है, लेकिन भारतेंदु हरिश्चंद्र की यह कविता हमने इसको जानते हैं कि कविता थी, वह आता दो टूक कलेजे का करता, पछताता पथ पर आता। ठीक, पेट पीठ दोनों मिलकर चल रहा एक लकुटिया टेक, मुट्ठी भर दाने को भूख मिटाने को मुँहफटी पुरानी झोली का फैलाता, वह आता दो टूक कलेजे का करता, पछताता पथ पर आता। ठीक, साथ दो बच्चे भी हैं जो सदा हाथ फैलाए, बाएं से वो मलते हुए पेट को चलते और दाहिना दया दृष्टि पाने की ओर बढ़ाए। भूख से सूख ओठ जब दा, जाते, दाता भाग्य विधाता से क्या पाते, घूंट आंसुओं के पीकर रह जाते। ठीक इस तरह से बताया हरि भारतेंदु हरिश्चंद्र ने। भाई आंखों में आंसू आ जाते हैं ऐसे कविताओं को पढ़ने से। और एक बात बता दें, अगर आपसे कोई ऐसी बुजुर्ग महिला मिलती है आपको रास्ते में, या फिर छोटा सा बच्चा मिलता है जो कि अगर मांगता है कोई चीज़ें, तो आप उसको दे दीजिए यार। मान लीजिए आपके पास कुछ नहीं तो एक मुश्किल से आप जब घर से निकलिए तो पाँच रुपये या फिर दो रुपये या एक रुपये जो कुछ आपके हो ये नहीं कहते कि दस ही रुपये सौ रुपये आपके पास नहीं हो, आप भी अभी स्टडी लाइफ है, इसमें पैसे की प्रॉब्लम तो होएगी ही तो, लेकिन जो कुछ भी है तो आप घर से निकलिए, अगर कोई आपसे माँगता है तो आप दे दीजिए। अगर बूढ़ा है, अगर जवान व्यक्ति कोई मांग रहा है तो उसको आप समझा दीजिए कि भैया आप कोई कार्य कर सकते हो, आ, आप कोई काम करने से आप कमा सकते हो। लेकिन कोई व्यक्ति मिलता है अगर गरीब है बेचारा, मतलब कोई बुढ़िया मिलती है तो वो क्या करेगी यार, वो कौन सा काम कर लेगी, ठीक, तो उसको आप ज़रूर दे दीजिए। क्या कि एक उसकी एक एक रोए जो होंगे, एक एक जो ठीक, एक एक शरीर के जो पार्ट्स होंगे वो आपको आशीर्वाद देंगे, ठीक। चलिए कोई बात नहीं। चलिए तो ग्रामीण पुनर्निर्माण में सहायक, तो गाँव की जो जनसंख्या होती है वो बहुत गरीब होते हैं, गाँव में निर्धनता होती है, ठीक, बेकारी होती है, बेरोजगारी होती है, कृषि का पिछड़ापन होता है, परंपरागत पेशों पर निर्भरता होती है। जो परंपरागत, जैसे हमारे पिताजी जो हैं, हमारे पिताजी अगर आ, क्या बोलते हैं, अगर हमारे पिताजी जो है क्या कुछ भी करते हैं, हमारे पिताजी किसान हैं तो हम भी किसान ही रहेंगे, हमारे पिताजी पंडिताई करते हैं तो हम भी पंडित बनेंगे, हमारे पिताजी जो है क्या बोलते हैं प्रधानी लड़ रहे हैं तो हम भी प्रधानी ही लड़ेंगे। इस तरह से फिनोमेना गांव में चलता रहता है। गांव में होता भी है कि हम ये करते हैं, हम लाखों में खेलते हैं, हमारा लड़का करोड़ों में खेलेगा, हम ये करते हैं, हमारा लड़का हमसे थोड़ा बढ़ के ये काम करेगा। अरे भाई कोई दूसरा क्षेत्र देखो ना, ऐसा क्षेत्र जिससे आप भी खुश रहो, आपका लड़का भी खुश रहे। इस समय तो भारत में मंदी ही चल रही है ऑटोमोबाइल सेक्टर, ऑटोमोबाइल सेक्टर में तो मंदी। ए, एक बात और बता दें, इकोनॉमिक्स चैप्टर छूट गया था, इकोनॉमिक्स फेवरेट है, इकोनॉमिक्स अर्थशास्त्र, G B G D P, G N P, N N P, N D P और सारे मौद्रिक नीति, मुद्रास्फीति, इन्फ्लेशन, ठीक, डिफ्लेशन, ठीक, रेंगती हुई महंगाई, बढ़ती हुई महंगाई, दौड़ती हुई महंगाई, अरे एकदम धुआंधार। चलिए इस पे भी वीडियो बनेगी लेकिन अभी नहीं, फिलहाल अभी Sociology देखिए, नवंबर के बाद बता रहे हैं वीडियो की भरमार हो जाएगी भाई, आप देख नहीं पाओगे हर एक वीडियो, अभी भी नहीं देख पा रहे हो, इतनी देर देर में डाल रहे हैं तब भी। चलिए तो गांव पुनर्निर्माण में सहायक होता है समाजशास्त्र। समाजशास्त्र के माध्यम से ये बताया जाता है कि कहाँ की जनसंख्या कैसी है, क्योंकि समाजशास्त्र में जनसंख्या चैप्टर इसीलिए इंक्लूड कर दिया गया है कि जब समाजशास्त्र की जनगणना की जाए, आप जन, जन जनसंख्या सॉरी जनसंख्या कोई चैप्टर नहीं यार, जनगणना चैप्टर बता रहे हैं, जननांकिकी एक विज्ञान, जननांकिकी भी एक सब्जेक्ट माना जाता है। तो जो जन जन जनगणना होती है इसी के माध्यम से पता चलता है कितनी व्यक्ति कितना कितना गरीब है, कितना अमीर है। इस ये समाजशास्त्र जब बताता है सरकार को तो सरकार उस हिसाब से योजनाएं चालू करती है और उन योजनाओं के माध्यम से गांव का पुनर्निर्माण होता है। ये सारी फिनोमेना होती है। गांव में और होता है ऋणग्रस्तता होती है, गांव में अंधविश्वास होता है, बाल विवाह होता है, आर्थिक और सामाजिक और सांस्कृतिक समस्याएं कई प्रकार की पाई जाती हैं। ये सारा हो गया। तो अब ये छः नंबर पॉइंट आपका क्लियर हो गया। सतवां पॉइंट देखिए, नगरीय विकास में सहायक। अब नगर के विकास में कैसे सहायक होता है? तो वर्तमान समय में औद्योगिकरण की तेजी गति के कारण नगरीकरण की प्रक्रिया भी काफ़ी तेज़ी से चल रही है। शिक्षा, मनोरंजन, चिकित्सा, उद्योग धंधे और विभिन्न सुविधाएँ जो होती हैं ग्रामीण, ग्रामीणों को नगरों की ओर आकर्षित करती हैं। अब जैसे ये देखिए, अब जो समाजशास्त्र है, मान लिया आप गाँव में रहते हो और गाँव में आप रहे और कहीं मान लिया शहर घूमने आए तो शहर में आपको देखने को मिलेगा फैक्ट्रियाँ तमाम सारी शहरों में हो, होती हैं, ठीक। तो आपको बेरोज़गारी, अगर शहर में आएंगे तो बेरोज़गारी नहीं मिलेगी। तो समाजशास्त्र यही बताता है कि जो है आप अगर गांव में गरीब हैं तो नगरीकरण का प्रोत्साहन देता है, नगरीकरण का विकास करता है। कैसे? अगर समाजशास्त्र बताएगा कि इतने चीज़ें गरीब हैं तो मोदी सरकार कोई योजना, मतलब कोई सरकार, सॉरी हम बता देंगे मोदी सरकार ही, कोई भी सरकार हो, मोदी सरकार तो ही मोदी है तो मुमकिन है, इसमें करने डरने की क्या बात है। जो कुछ भी है मोदी सरकार तो अच्छी सरकार है, ठीक। फिलहाल इस समय मंदी चल रही तो उसमें उसमें तो बहुत सारे विपक्ष भी सवाल उठाएगा या फिर वो तो चलता रहता है यार, संसद में यही तो होता है, बहस होता रहता है हमेशा। पॉलिटिकल साइंस, इस पर वीडियो बनेगी, पॉलिटिकल साइंस भी अच्छी आती है, उसको वीडियो बनाएंगे हम, ठीक। क्योंकि यार हम यहाँ पे जानते हो कानपुर में रहते हैं और कानपुर में हम क्लास लेते हैं, किसकी? आईएएस की क्लास लेते हूँ, आईएएस की क्लास पढ़ता हूँ, मतलब उसमें एडमिशन करवा रखा है, पढ़ता हूँ काकादेव में, ठीक। तो इसलिए सारे सब्जेक्ट जो है पढ़ाए जाते हैं, तो सारे सब्जेक्ट को पढ़ता हूँ और उसको समझता हूँ कि जो है हमारे व्यूअर्स और हमारे प्रिय भाई बंधु, इन सबको भी बताना हमें ज़रूरी बनता है, तो इसलिए हम वीडियो बना देते हैं। क्योंकि बीए के क्षेत्र में कोई यूट्यूबर वीडियो नहीं बनाता, कोई बनाता हो पर्टिकुलर बीए के लिए तो बताइए कौन सा चैनल है ऐसा कि जो बीए के लिए केवल वीडियो बनाता हो। मैं केवल बीए के लिए वीडियो बनाता हूँ, अभी तक BA first year के लिए वीडियो बनाया हूँ, BA second year के लिए बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं और BA second year के लिए मैं वीडियो बनाऊँगा, लेकिन नवरात्रि के बाद बनाऊँगा। जो बताना मैं बता दूंगा भाई। अगर आपको अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करिए, अगर नहीं अच्छा लगता तो कोई बात नहीं मेरे प्यारे भाई। चलिए, तो नगरीय विकास में सहायक होता है। जैसे मान लीजिए अब ग्रामीण गांव में हैं आप, तो समाजशास्त्र का यही मोट-, मोटिव है कि जो गांव की जनसंख्या को शहर में लाना, इसको माध्यम एक बताएगा कि जो गांव में जो शहर में होता है फैक्ट्री होती है, तो शहर में फैक्ट्रियों का, अब शहर में फैक्ट्री होगी किसी स्थान पे, मान लिया फैक्ट्री खुली, सरकार द्वारा खोली जाती है। अब जब सरकार को पता होगा समाजशास्त्र के माध्यम से कि यहाँ पे बेरोजगारी ज़्यादा है तो वहाँ पे एक फैक्ट्री होगी। अब जब वहाँ पे एक फैक्ट्री सरकार खुलवा देगी तो जो वहाँ के जो है बेरोजगार होंगे उनको क्या मिलेगी, उनको रोज़गार मिलेगा। अब जब उनको रोज़गार मिलेगा तो जीडीपी बढ़ेगी। अब ये इकोनॉमिक्स का टॉपिक, अब जीडीपी बढ़ेगी और जब जीडीपी बढ़ेगी तो अपनी आर्थिक स्थिति सही होगी, ठीक। जीडीपी मतलब होता है सकल घरेलू उत्पाद, ग्रास डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक, ये समझ लीजिए।
तो <coughs> यहाँ पे होगा। अब जब वहाँ पे फैक्ट्री होगी तो वहाँ पे जो है वहाँ गांव की जो जितने वहाँ की जनसंख्या होगी वो तो वहाँ पे करेगी काम, और वहाँ से फिर दूर दूर के लोग और आएंगे बसेंगे, और जब वहाँ बसेंगे तो आबादी घनिष्ठ होगी। अब जब आबादी बहुत ज़्यादा होगी तो वो क्या होगा, नगरी नगर होगा। अब जब नगर होगा तो उसी क्रिया को नगरीकरण बोलेंगे। तो ये होगा नगरी, नगरीय विकास में सहायक होता है कौन, समाजशास्त्र। इतना इंपॉर्टेंट समाजशास्त्र है, मैं बता रहा हूँ भाई, और कोई बता नहीं सकता, हम बता रहे हैं। समाजशास्त्र को इतने अच्छे से अगर कोई समझा सकता है, मतलब समझा तो बहुत लोग सकते हैं, लेकिन अभी तक किसी ने समझाया नहीं भाई। हम ये बता रहे हैं तुमको कि अगर समाजशास्त्र की इतनी फिनोमेना हमने दस तरह से बताया, इसको दस पॉइंट इंक्लूड कराया, दसों को अपनी व्यवहारिक, तुम्हारी व्यवहारिक भाषा में समझा रहा हूँ कि आप, आपके जीवन की क्रियाओं को समाजशास्त्र की क्रियाओं से जोड़ के आपको समझाया है मैंने अभी तक सातों को। और आठवां देखिए, आठवां पॉइंट आप लिखेंगे कि समाज, सामाजिक नियोजन में सहायक। सामाजिक नियोजन में क्या सहायक होता है, तो सामाजिक नियोजन में सहायक। अब नियोजन क्या होता है, तो नियोजन की जो होती है चार इसके क्षेत्र होते हैं, नियोजन के चार क्षेत्र होते हैं। किस तरह से आप नियोजन कर सकते, नियोजन मतलब होता है ये सेवाएं जो होती है, इसे पहला जो होता है नियोजन, सामाजिक नियोजन, ठीक, वो क्या होता है, एक नियोजन मतलब व्यवस्था, नियोजन मतलब व्यवस्था। तो पहली व्यवस्था क्या होती है, मूलभूत सामाजिक सेवाएं, जैसे कि शिक्षा एवं स्वास्थ्य की सेवाएं। तो ये समाज देखिए जैसे, और दूसरा क्या होता है, ग्रामीण एवं नगरीय कल्याण, ये सब सेवाएं ही तो हैं। तीसरा होता है समाज में दलित एवं कमजोर वर्गों का कल्याण करना, ठीक, सामाजिक सुरक्षा, आज जो सामाजिक नियोजन एवं सामाजिक परिवर्तन का प्रमुख साधन है ये चारों, ठीक। यहाँ तक बात क्लियर हुई। अब इसमें बता दें जो शिक्षा एवं स्वास्थ्य के बारे में जानकारी समाजशास्त्र, ठीक, ग्रामीण एवं नगरीय कल्याण की जो जानकारी देगा समाजशास्त्र देगा, ठीक, एक व्यवस्था है समाजशास्त्र इसको बढ़ावा देने के लिए। समाजशास्त्र में दलित एवं कमजोर वर्गों का कल्याण करना, ये भी समाजशास्त्र में बताता है कि कौन जनजाति कहाँ पे रहती है, ठीक, ये भी और सारे सब्जेक्ट भी बताते हैं, लेकिन समाजशास्त्र भी बताता है। समाजशास्त्र एक पर्टिकुलर जनजातियों के बारे में बताता है, पर्टिकुलर पिछड़ा वर्ग आयोग, विधवा पुनर्विवाह, ठीक, बाल विवाह निषेध प्रति अधिनियम, ये सारे जो है समाजशास्त्र के ही पहलू तो हैं, समाजशास्त्र के पहलू तो हैं सब सारे। तो इसलिए समाजशास्त्र जो होता है समाज में दलित एवं कमजोर वर्ग को कल्याण करवाता है, सामाजिक सुरक्षा प्रदान करता है। तो इस तरह से बहुत सारी चीज़ें समाजशास्त्र प्रदान करता है। तो ये सामाजिक नियोजन में सहायक होता है समाजशास्त्र। जो सामाजिक क्रियाएं होती हैं, जो सामाजिक व्यवस्था होती है, उनको प्रदान करवाता है समाजशास्त्र, ठीक। तो आज अब कभी भी आप किसी के सामने बैठेंगे, कोई समाजशास्त्र के बारे में अगर कुछ भी बोलता है तो आप उसको अच्छे समझा सकेंगे, क्योंकि आपने SHUKLA STUDY POINT में शिवम सर की video देखी, शिवम शुक्ला की video देखी है, ठीक। यहाँ तक बात क्लियर हुई मित्रों, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए आठवां हो गया। नौवां पॉइंट आपके सामने आता है कि पारिवारिक जीवन को सफल बनाने में सहायक। अब पारिवारिक जीवन को सफल कैसे बनाया जाए समाजशास्त्र के माध्यम से, तो समाजशास्त्र के माध्यम से बताएं तो परिवार जो होता है, परिवार समाज की मूलभूत इकाई होती है। परिवार जो होती है समाज की मूलभूत इकाई होती है और सामाजिक संगठन की दृष्टि से इसका विशेष विशेष महत्व होता है। परिवार के क्षेत्र में आज अनेक परिवर्तन तो हो रहे हैं, साथ ही आधुनिक परिवार के सामने वर्तमान में कई प्रकार की समस्याएं भी आएंगी और आती भी हैं और आ रही हैं, ठीक।
तो कोई बात नहीं, डरना नहीं है, ठीक। अगर समस्याएँ आ रही हैं, समस्याएँ वर्तमान में पारिवारिक नियमों, आदर्शों एवं मूल्यों में भी परिवर्तन आ रहा है। अब प्रेम विवाह, प्रेम विवाह को पहले गंधर्व विवाह बोला जाता था, अंतर्जातीय विवाह भी होने लगे हैं, ठीक। इन सब के संबंध में जब तक वैज्ञानिक दृष्टिकोण से विचार नहीं किया जाता तब तक ना तो पारिवारिक समस्याएँ हल होंगी और ना ही इनसे छुटकारा मिल पाएगा और ना ही पारिवारिक जीवन को सुख, सुखमय और सफल बना सकेगा। तो इसलिए समाजशास्त्र एक वैज्ञानिक विज्ञान है, समाजशास्त्र एक विज्ञान होता है और समाजशास्त्र को वैज्ञानिक दृष्टि से जब हम समझेंगे और जब समाजशास्त्र को वैज्ञानिक दृष्टि से समझेंगे तो ये जो सारे परिवर्तन आ रहे हैं, ये सारी चीज़ें आ रही हैं, तो इनको भी हम अच्छे से समझते चले जाएंगे, क्योंकि परिवर्तन ही प्रकृति का नियम है। आज से बीस साल पहले, आज से पाँच सौ साल पहले, आज से एक हज़ार साल पहले समाज कुछ और था, आज समाज कुछ और है, कल समाज कुछ और होगा। तो इस तरह से परिवार में बदलता, परिवार जो बदलता रहेगा, परिवार को सफल बनाना है तो परिवार इसमें देखिए एकाकी परिवार, ठीक, बहु परिवार, एक विवाही परिवार, बहुविवाही परिवार, बहुत सारे परिवार होते हैं। तो इसमें कैसा परिवार, कैसा विवाह किया जाए जिससे परिवार का संतुलन बना रहे, किस तरह से परिवार को, परिवार के सदस्यों को कंट्रोल किया जाए, किस तरह से परिवार से साथ, के साथ संबंध रखा जाए, ये सब बताता है कौन, समाजशास्त्र बताता है। तो इसलिए आप समाजशास्त्र को एक अच्छा विषय मानिए और समाजशास्त्र हम तो मानते हैं एक बहुत अपने आप में बहुत अच्छा सब्जेक्ट है। और बता दें मैंने भी समाजशास्त्र से बीए किया है, ठीक, मैंने भी समाजशास्त्र पढ़ा है, हमें समाजशास्त्र अच्छा लगा, पहले हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था, लेकिन एकाएक बना। मैं इंटर तक, अब किसी दिन अपने बारे में हम चर्चा करेंगे, अभी नहीं बताएंगे क्योंकि वीडियो बना रहे हैं, ठीक। बहुत सारे लोग जो देख रहे होंगे कहेंगे यहाँ पे जो है बहुत सारी चीज़ें अपनी पर्सनल बातें शेयर कर रहे हैं। नो, मैंने पर्सनल वीडियो बनेगी तो पर्सनल बातें शेयर करेंगे उस पर। ओके, चलिए दसवां पॉइंट एवं लास्ट पॉइंट आपको बता दें, व्यवसाय के रूप में समाजशास्त्र का महत्व। अब व्यवसाय के रूप में हमने पहले बताया, ठीक, कि जो है बेरोजगारी बढ़ेगी, ये सब तो हो गया व्यवसाय। लेकिन अब बताते हैं नौकरी। अभी व्यवसाय का तात्पर्य यहाँ पे नौकरी से हमने रखा है कि अगर आप समाजशास्त्र पढ़ लेंगे तो कौन सी नौकरी आप प्राप्त कर सकते हो। तो नौकरी इसमें जो है, जो समाजशास्त्र के जो विद्यार्थी होंगे, जो समाजशास्त्र पढ़ लेंगे, वो जो है तमाम क्षेत्रों में, निम्नलिखित क्षेत्रों में प्राप्त कर सकते हैं। निम्न क्षेत्रों में, अब वो निम्न कौन से क्षेत्र होते हैं तो हम बता दें आपको। पहला क्षेत्र होगा कि उद्योगों एवं सरकार में लेबर वेलफेयर अधिकारी के रूप में, लेबर वेलफेयर अधिकारी के रूप में आप नौकरी पा सकते हो। दूसरा, सामाजिक सुरक्षा यथा रोजगार कार्यालय, बेरोजगारी बीमा योजना के क्षेत्र में आप नौकरी पा सकते हो समाजशास्त्र पढ़ने से, ठीक। सामाजिक कल्याण के क्षेत्र में समाज कल्याण अधिकारी, ठीक, के रूप में, बाल कल्याण अधिकारी के रूप में, ग्राम कल्याण अधिकारी के रूप में आप समाजशास्त्र पढ़ने से आप नौकरी पा सकते हो, ठीक। सामाजिक शिक्षा के क्षेत्र में या प्रौढ़ अधिक-, शिक्षा अधिकारी के रूप में जो है आप नौकरी पा सकते हो समाजशास्त्र के पढ़, को पढ़ने के बाद।
विधवा कल्याण के क्षेत्र में नारी निकेतन के अधीक्षक के रूप में हमने बताया कि विधवा के बारे में अगर कोई आवाज़ उठाए तो पहला सब पहला कौन था सब्जेक्ट, तो इसमें कौन था, तो व्यक्ति तो बहुत सारे हुए। कहते हैं कि अकबर ने भी सती प्रथा का अंत करवाया, ओ सॉरी विधवा पुनर्विवाह, बहुत सारे। तो हम जब इतिहास पढ़ाएंगे तो हम एक एक अकबर को बताएंगे कि अकबर कैसा था, बाबर बताएंगे, औरंगजेब बताएंगे, जहांगीर बताएंगे, शाहजहाँ बताएंगे किस तरह से शासक थे, कौन कौन, मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, ठीक, बख्तियार खिलजी, इस तरह से सारी हम शासकों को देखेंगे किस तरह से कौन शासक किसने कब क्या बंद करवाया। इधर आधुनिक भारत में आ जाएंगे तो जो वायसराय होंगे, गवर्नर जनरल होंगे, ठीक, भारत के, इन्होंने किस तरह से जो है इस, इस पे काम किया, राजा राम मोहन राय ने किस तरह से काम किया, दयानंद सरस्वती ने इन सभी समाजों के बारे में क्या क्या कार्य किया, इन सबको भी डिस्कस करेंगे हम, ठीक। तो विधवा कल्याण के क्षेत्र में नारी निकेतन के अध्यक्ष अधीक्षक के रूप में, अब अधीक्षक क्या होता है, तो अधीक्षक मतलब होता है सुपरिंटेंडेंट, सुपरिंटेंडेंट मतलब अधीक्षक होता है, तो अधीक्षक के रूप में आप कार्य कर सकते हो। परिवार नियोजन के क्षेत्र में सामाजिक शोधकर्ता के रूप में आप भी आप कार्य कर सकते हो समाजशास्त्र को पढ़ने के बाद में। तो इन सभी क्षेत्रों में आप नौकरी पा सकते हो समाजशास्त्र के पढ़ने के पढ़ने के बाद। तो इतना सारा आप पा सकते हो समाजशास्त्र के माध्यम से, इतना कोई नहीं बताया होगा। आप यूट्यूब की पूरी यूट्यूब के इतिहास में पहली बार हम बता रहे हैं कि इतनी सारी नौकरियां आपको मिल सकती हैं, ठीक, समाजशास्त्र को पढ़ने के बाद। <coughs> चलिए हम बता दें, सॉरी तबीयत खराब है यार। तो बता दें हम यहाँ पे कि ये जो फोटो दिख रही है आपको, ये ये हमारे सर हैं रीजनिंग के, ये हमको रीजनिंग पढ़ाते हैं। इनका क्या नाम है, नितिन मिश्रा नाम है इनका, नितिन मिश्रा नाम है। और ये रीजनिंग के पंद्रह साल एक्सपीरियंस, रीजनिंग का इनको पंद्रह साल का एक्सपीरियंस है पढ़ाने का, ठीक। इतने अच्छे से रीजनिंग पढ़ाते हैं कि आपको क्या बताएं। अब आप समझ लीजिए ये मुझको रीजनिंग पढ़ाते हैं, तो आप अगर इनके चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आप इनसे बहुत अच्छे से रीजनिंग पढ़ सकते हैं। इन्होंने नया नया अभी youtube चैनल क्रिएट करा है, बहुत सारे सब्सक्राइबर भी इनके तुरंत आ जाते हैं, ठीक। और बड़ी बड़ी कोचिंगों में पढ़ाते हैं। आप इन्होंने लखनऊ में क्लास ली हैं, सेमिनार क्लासेस बहुत सारी ली हैं, लखनऊ में क्लासेस ली हैं इन्होंने, गोंडा में ली हैं, फैज़ाबाद में ली हैं, ठीक, इधर कानपुर में काकादेव में ली है, कल्याणपुर में ली है, ये कोटा तक गए हैं पढ़ाने, ठीक। बहुत सारी जगहें पढ़ा करके अब ये कानपुर में इस समय हैं। और इनसे मेरी बहुत अच्छी घनिष्ठ संबंध है, ये मेरे टीचर हैं और बहुत गुरु जी हैं, बहुत अच्छे, मतलब इनका, इनको मैं अपना मतलब मैं शिष्य हूँ इनका, ठीक। ये बहुत अच्छा पढ़ाते हैं रीजनिंग। तो आप ऐसा करिए, अगर आपको रीजनिंग पढ़ने के कोई भी अभ्यर्थी अगर इच्छुक हैं तो आप इनके चैनल को सब्सक्राइब करिए। नितिन मिश्रा रीजनिंग का इनका नाम है, नितिन मिश्रा रीजनिंग के नाम से यूट्यूब पे चैनल मिलेगा आपको, सर्च करेंगे तो आएंगे इजी। सॉरी <coughs> चलिए, तो नितिन मिश्रा रीजनिंग के नाम से यूट्यूब पे चैनल मिलेगा आपको, वहाँ पे आप जाइए सर्च करेंगे यूट्यूब पे तो नितिन मिश्रा जैसे सर्च करेंगे तो ऐसे ये फोटो लगी हुई आ जाएगी, ये सारी वीडियोज़ आ जाएंगी, सिलोजिज्म और न्याय निगमन, मतलब ये जो न्याय निगमन ये सब है, तो रीजनिंग के सारी वीडियोस बनाते हैं। ठीक, कोई भी टॉपिक ऐसा है जो कि अभी नया टॉपिक बना हो या फिर बहुत पुराना टॉपिक हो, कौन सा क्वेश्चन आ सकता है परीक्षा में, किस तरह से क्वेश्चन आ सकता है, अब किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पहले किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते थे परीक्षा में। तो अगर कोई भैया अगर रेलवे, बैंक, एसएससी ये सब इस तरह की तैयारी कर रहा हो तो इनके चैनल को सब्सक्राइब करिए, नितिन मिश्रा नाम है, तो आप वहाँ से अच्छी तैयारी कर सकते हो। अब बता दें समाजशास्त्र की प्रकृति की वीडियो की जो थंबनेल है ये ऐसा कुछ दिखाई देगा। BA CRACKER पे आप जाए, आप जब जाएंगे तो ऐसा वीडियो जो मिलेगा वही मेरा वीडियोस होगा BA CRACKER पे, और वहीं पे बताएगा समाजशास्त्र की प्रकृति के बारे में। तो आप समाजशास्त्र की प्रकृति वाला वीडियो देख लेंगे तो जो हमने अभी इसमें लेक्चर बताया है ये लेक्चर आपका बहुत अच्छे से हो जाएगा और समझ में आ जाएगा कि समाजशास्त्र एक विज्ञान है। इसमें बताया कि समाजशास्त्र एक विज्ञान है, ठीक। इसका पार्ट दो है, समाजशास्त्र की प्रकृति दो भागों में हमने बताया है, ठीक। <clears throat> अब बता दें कि ये जो रीजनिंग के सर है नितिन मिश्रा सर, हम अभी मेरी तबीयत ख़राब है, हो सकता है तीन दो तीन चार दिनों के अंदर हम लाइव आएँ आप लोगों के समक्ष। अब जब लाइव आएंगे आप लोगों के समक्ष तो आप आ, सर सर को भी लाएंगे, तो सर से आप लोग मिलिएगा, सर लाइव आपको कुछ बताएंगे, आपके भविष्य के बारे में कुछ बताएंगे, आपके बारे में दो शब्द बोलेंगे, ठीक। आप उसको सही से समझिएगा, ठीक। और इनके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपको रीजनिंग पढ़ना है तो, ठीक। अब आपका क्वेश्चन हम बता दें, एक क्वेश्चन आपको दे रहे हैं, ये क्वेश्चन हमने करा रखा SHUKLA STUDY POINT में, ठीक। आप जब जाएंगे प्लेलिस्ट में जाएंगे या फिर वीडियोज़ में जाएंगे तो आपको मिल जाएगा, ठीक। तो देखिए एक समाज की क्या विशेषता हो सकती है, समाज की क्या विशेषता हो सकती है, चार ऑप्शन है। पहला समाज, दूसरा लोगों का संकल्प, तीसरा सामाजिक अंतर संबंध, चौथा असीमितता, ठीक, असीमितता, ठीक। तो क्या होता है समाज, समाज की एक विशेषता इनमें से चारों में से कौन सी है, कमेंट बॉक्स में उत्तर जरूर बताएं, ठीक। ओके मित्रों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और एक बात और बता दें कि ये जो अभी शाम तक ये भी अपलोड हो जाएगा video BA CRACKER पे, पार्ट तीन एक हज़ार की श्रृंखला चल रही है, ऐसा कुछ इंटरफेस होगा, ठीक। इसमें मेरी फ़ोटो लगी होगी, ठीक। बीए प्रथम वर्ष के लिए समाजशास्त्र, अब ये समाजशास्त्र कौन सा, सेकंड पेपर के सारे क्वेश्चंस होंगे, यहाँ से अलग कोई क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। दो हज़ार बीस की बता रहे हैं, दो हज़ार बीस का जो परीक्षा होगा जनवरी दिसंबर से जो शुरू होगा, जनवरी फरवरी जब किसी भी यूनिवर्सिटी का कभी भी होगा, तो जो अभी परीक्षा आने वाली है उन सब में ये जो क्वेश्चंस होंगे ये कॉमन होंगे और क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक। तो एक हज़ार क्वेश्चनों की श्रृंखला है, एक हज़ार क्वेश्चन आप अगर अच्छे से पढ़ लेते हो, समझ लेते हो, वीडियो को तीन चार बार देख लोगे तो आप जब एग्जाम में बैठोगे तो आप तुरंत मार के चले आओगे, ठीक।
चलिए वीडियो को यहीं पे हम अपनी वाणी को विराम देंगे और वीडियो को हम जो है अब यहाँ पे वीडियो बना उचित समझिए आप लोग, ठीक। तो चलिए हम मिलेंगे अगले वीडियो में फिर एक धमाकेदार टॉपिक के साथ, एक धमाकेदार क्वेश्चन के साथ। जैसा आज लेक्चर दिया वैसा आने भी लेक्चर देखने के लिए हमारे चैनल SHUKLA STUDY POINT को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें मेरे प्यारे मित्रों। चलिए।